सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोड़े स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NC the way of success में। देखिएगा, जितने भी नए स्टूडेंट हैं जो 2020 में एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं भाई, उन सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसे कि आप आपके स्क्रीन के ऊपर देख भी सकते हो। देखिए, इस न्यूज़ में क्या क्या बताया गया है कि जितने भी अभी NCC CADET की भर्ती होगी भाई, उन सभी को जो ट्रेनिंग का खर्चा है, यूनिफॉर्म का खर्चा है और कैंप के जो खर्चे है और साथ में रेल और बस की यात्रा का जो भत्ता है वो भी केंद्र सरकार की तरफ से उनको मिलेगा। तो इस इस न्यूज़ में हम सब कुछ चीज़ें समझेंगे और वीडियो के लास्ट में मैं आप सभी को आप इस इस न्यूज़ को कैसे डाउनलोड कर सकते हो उसके बारे में भी बताऊंगा कि आप इस न्यूज़ को कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए न्यूज़ पढ़ते हैं। सीमावर्ती क्षेत्रों में 11,980 एनसीसी कैडेटों की भर्ती। प्रदेश के सीमावर्ती इलाकों में 11,980 NCC CADET की अतिरिक्त भर्ती होगी। इसके तहत पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज जिलों में एनसीसी का विस्तार किया जाएगा। इसके अलावा एनसीसी की कुछ बटालियन को पुनः संगठित कर उनकी क्षमता भी बढ़ाई जाएगी। एनसीसी निदेशालय से मिली जानकारी के अनुसार बीते 15 अगस्त को पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर लाल किले की प्राचीर से एनसीसी का सीमावर्ती इलाकों में व्यापक स्तर पर विस्तार करने की घोषणा की थी। जैसे कि आप सभी को पता है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो भी बनाया था। उसी के तहत ये विस्तार किया जा रहा है। सीमावर्ती इलाकों में नामांकित कैडेटों के प्रशिक्षण का संपूर्ण खर्चा केंद्र सरकार उठाएगी। इस बात को ध्यान दीजिए सभी। सीमावर्ती इलाकों में नामांकित कैडेटों के प्रशिक्षण का संपूर्ण खर्चा केंद्र सरकार उठाएगी। इसमें कैडेटों का प्रशिक्षण, यूनिफॉर्म, कैंप के खर्चे आदि शामिल है। यही नहीं, सरकार अन्य कई सुविधाएं भी देगी। तो एक बार मैं आप सभी को फिर से देखिए, इसमें आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा इन कैडेट्स को। तो इसमें कैडेटों का प्रशिक्षण, यूनिफॉर्म, कैंप के खर्चे आदि शामिल, इतने तो आपको मिलेगा ही, और आपको कई अन्य सुविधाएं भी आपको मिलेगी। मसलन कैडेट देश के किसी भी इलाके में जाते हैं तो रेल व बस का यात्रा भत्ता भी केंद्र सरकार देगी। भाई आप NCC CADET हो, अगर आप किसी और इलाके में जाते हो देश के, तो भाई आपको जो है, अगर आप रेल से ट्रैवल करते हो तो उसका भी जो है आपको भत्ता दिया जाएगा। अगर आप बस से करते हो तो उसका भी आपको भत्ता दिया जाएगा, और ये सब कुछ खर्चा करेगी केंद्र सरकार। तो देखिए, अब ये भाई इतना न्यूज़ पढ़ने के बाद हमें क्या समझ में आता है, अब इसके ऊपर हम ध्यान देंगे। तो देखिए, ये बात है भाई उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश जो स्टेट है भाई हमारा, वो जो है वो नेपाल से जो है जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी साहब ने 15 अगस्त के दिन कहा था कि जितने भी हमें हमारे सीमावर्ती या बॉर्डर और कोस्टल एरियाज में हमारे जो डिस्ट्रिक्ट लगे हैं भारत के, उन सभी जगह पे जो है वो NCC CADET की एक लाख NCC CADET की भर्ती की जाएगी। तो अभी जो बात हो रही है भाई उत्तर प्रदेश की, ठीक है, तो इसमें पीलीभीत भी एक डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद में देख सकते हो आप लखीमपुरी खीरी, लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर और महाराजगंज, ये जो जिले है भाई वह हमारे वह जो ये जिले जो है वो नेपाल से लगे हुए हैं। तो इन जगह पे 11,900 NCC CADETS की जो है वह भर्ती की जाएगी, ठीक है। तो आप समझ पा रहे हो मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ आप सभी को, ठीक है। तो फिर एक बार 11,900 NCC CADETS की भर्ती होगी जो कि उत्तर प्रदेश में होगी, ठीक है। और धीरे धीरे करके सभी जितने भी हमारे बॉर्डर और कोस्टल एरियाज हैं, कोस्टल एरियाज के डिस्ट्रिक्ट हैं, वहां पे भी एनसीसी की भर्ती स्टार्ट हो जाएगी। I hope कि आपको वीडियो में दी जानकारी समझ में आएगी। अगर आप इस न्यूज़ को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे जो है मुझे मैसेज कर दीजिएगा और इस न्यूज़ के बारे में आपको वहाँ पे मेंशन करना है, तो मैं जो है आपको मैसेज में जो है वो ये न्यूज़ का फोटो जो है मैं आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप मुझे मैसेज भेज सकते हो। I hope कि आपको वीडियो में दी जानकारी समझ में आएगी। इसी तरह की नई नई जानकारी पाने के लिए आपके अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। आगे चल के आपको इसी तरह की नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा मिलती रहेगी। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।